अब हम डिस्कस करने वाले हैं dobereiner triads. तो इन्होंने क्या triads दिए थे? देखो triads का मतलब होता है group of three. So he arranged similar elements in the group of three elements called as triad. इन्होंने क्या किया, तीन तीन एलिमेंट्स को एक ग्रुप में अरेंज किया था जिसको कहा गया है triads. और वो कैसे एलिमेंट्स थे जिनकी सिमिलर प्रॉपर्टीज थी। ऐसा नहीं था कि कुछ भी उठा के एक ग्रुप में रख दिया और उसको ट्रायड कर दिया, नहीं, जिनकी सिमिलर प्रॉपर्टीज थी। And in which the atomic mass of the central element was merely the arithmetic mean of atomic masses of the other two elements. इसका क्या मतलब है, जो फर्स्ट एलिमेंट और जो थर्ड एलिमेंट है इनका जब हम एटॉमिक मास का क्या करेंगे, एवरेज निकालेंगे, तो वो सेकंड एलिमेंट के एटॉमिक मास के नियरली इक्वल आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि हमने लिया है लिथियम, सोडियम एंड पोटेशियम, ये एक ही ग्रुप में अटैच किए गए थे, ये एक ट्रायड है। तो लिथियम का मास होता है 7, पोटेशियम का मास होता है 39। जब हम इन दोनों के मास का एवरेज निकालेंगे तो वो 23 आ जाएगा, जो कि होता है सोडियम।